अब आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पे कुछ उनके मतलब कि जो महत्वपूर्ण या बहुत ही अच्छे जो उनके जीवन मूल्यों से संबंधित उनके आदर्श, उनके विचार हैं, तो उससे संबंधित कुछ तो मतलब कि चीज़ें मतलब शेयर करने जा रहे हैं। जैसे कि शिक्षा के संबंध में जो गांधी जी के विचार थे, जैसे उन्होंने कहा था कि ये मैं पाश्चात्य संस्कृति का विरोधी नहीं हूँ, है ना, मैं अपने घर के खिड़की दरवाज़ों को खुला रखना चाहता हूँ जिससे कि बाहर की स्वच्छ हवा आ सके, लेकिन विदेशी भाषाओं की ऐसी आंधी ना आ जाए कि मैं औंधे मुँह गिर पड़ूँ। भारतीय अंग्रेजी ही क्यों, अन्य भाषाएँ भी पढ़ें, परंतु जापान की तरह उनका उपयोग स्वदेश हित में किया जाए, है ना। यानी किस प्रकार से इस देखा जा सकता है कि जो गांधी जी की जो जो पाश्चात्य संस्कृति के मतलब कि पक्षधर थे, साथ ही वो जो है तो विभिन्न संस्कृतियों को एक प्रकार से समन्वित करने के दृष्टिकोण रखते थे। वहीं जो है तो विभिन्न संस्कृतियों के समन्वय के साथ साथ ही अपने संस्कृति को भी संरक्षित रखने की वो बात करते थे, है ना। साथ ही जो है तो अपने स्वदेशी भाषाओं को भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि महत्व देखते देते थे। तो इस तरह की चीज़ उनके यहाँ पास उनके विचारों से इस चीज़ों को देखा जा सकता है। वहीं जो सामाजिक विषमता के संदर्भ में गांधी जी के विचार देखे जाएँ तो जो उन्होंने मतलब कि विषमता के संदर्भ में कहा कि जब समाज में जब तक विषमता रहेगी तो हिंसा भी रहेगी। हिंसा को ख़त्म करने के लिए पहले विषमता को समाप्त करना होगा। विषमता के कारण समृद्ध अपनी समृद्धि के कारण और गरीब अपनी गरीबी में मारा जाएगा। इसलिए ऐसा स्वराज हासिल करना होगा जिसमें अमीर और गरीब के बीच कोई भेद ना रहे, है ना। यानी कि सामाजिक विषमता के संदर्भ में गांधी जी की जो इस प्रकार की दूरदर्शिता थी तो मतलब कि बहुत ही ज़्यादा व्यापक दूरदर्शिता देखी जा सकती है। चाहे वो चीज़ें तो मतलब एक प्रकार से आज भी जो है तो इसकी रिलेवेंसी मतलब कि आज भी समाज में देखने को मिलती है, चाहे वो उच्च वर्ग या निम्न वर्ग के संदर्भ में हो या अमीर या गरीब के संदर्भ में हो, है ना। किसी भी वर्ग में दे, देखा जाए इस तरह की विषमताएँ आज भी विद्यमान हैं। और उसको यदि इस संदर्भ में आज हम वर्तमान तौर पे देखा जाए कि जो अभी हाल ही में जो S C S T act nineteen eighty nine के संदर्भ में जो कि इसमें थोड़ा सा कुछ संशोधन सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले पे कुछ मतलब कि फ्लेक्सिबिलिटी बरती रही थी, तो उसी के संदर्भ में पुनर्विचार आज का सरकार के दायर करने के बाद जो है तो मतलब कि जो पहले का कानून था उसको यथावत किया, यानी अपने पुराने फैसलों को बदला, क्योंकि जो विभिन्न प्रकार की आज भी वंचित वर्गों के साथ किस प्रकार का शोषण हो रहा है, है ना, और उनको मतलब कितना ज़्यादा परेशान, अस्पृश्यता वगैरह और विभिन्न प्रकार की जो मानसिक विभेदताएँ आज भी व्याप्त हैं, तो उसके संदर्भ में जो सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी भी की है कि उसने मतलब कि इस विषमता के संदर्भ में कहा कि जैसे हम इस पवित्र उम्मीद के साथ अपनी बात खत्म करते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा जैसा संविधान निर्माताओं ने उम्मीद की थी, जब ऐसे कानून की ज़रूरत नहीं होगी, S C S T O B C को कोई आरक्षण उपलब्ध कराने की ज़रूरत नहीं होगी, सभी मायनों में सिर्फ एक ही वर्ग के मनुष्य होंगे और कोई जाति व्यवस्था या S C S T O B C वर्ग नहीं होगा, सभी नागरिक बंधन मुक्त होंगे और संविधान के लक्ष्य के मुताबिक समान होंगे, है ना। यानी कि इस प्रकार से समाज में विषमताएं देखने को मिल रही है, इसीलिए जो है तो आरक्षण वगैरह की जो है तो इसीलिए इन वर्गों को मतलब समाज में एक प्रकार से एकरूपता स्थापित करने या तो सशक्त बनाने के लिए आरक्षण जैसी चीज़ें भी आज भी सरकार को देने को मिल रही, देने देना पड़ रहा है। तो ये विषमताओं का ही प्रकार से वर्तमान समय में देखा जा सकता है कि विषमताएँ आज भी किस प्रकार से हमारे समाज में विद्यमान हैं। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने यह भी मर्मस्पर्शी टिप्पणी की कि आज़ादी के सत्तर साल बाद बाद भी यदि हम अपने अंतर्मन में हमें देखने की ज़रूरत है कि क्या हरिजन ऊंची जाति के लोगों के साथ बराबरी के आधार पर उनसे हाथ मिला सकता है, क्या समाज मानसिकता और मानवीय गरिमा के उस स्तर पर पहुंचने में सक्षम हो गया है जहां जाति आधारित भेदभाव को ख़त्म किया जा सके, है ना। यानी किस प्रकार से हम न केवल हम जाति या वर्ग के आधार पर बल्कि मानसिक स्तर पर भी किस प्रकार से हम बटे हुए हैं, इस संदर्भ में भी यहाँ पर देखा जा सकता है। तो इस प्रकार से इन चीज़ों पर गांधी की प्रासंगिकता तो निश्चित तौर पे आज भी देखने को मिल सकती है। तो आज हम आर्टिकल की बात करते हैं। आज हम तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। इसमें से पहला आर्टिकल है जो कि ये भारत और पाकिस्तान के जो वर्तमान में इतने कड़े मतलब कि मतलब संबंध है, तो उसमें से गांधी जी के आदर्शों दर्शनों को एक प्रकार से समन्वयकारी और मार्गदर्शक की भूमिका पे यहाँ पर राइटर ने देखा है। तो इसके संदर्भ में हम डिस्कस करेंगे। और अपना नेक्स्ट आर्टिकल होगा जो कि यहाँ पर जो है तो गांधी जी को समझने के समझने का समय है, इसके संदर्भ में इस आर्टिकल पे मतलब कि फोकस किया गया है ना। तो कि, कि किस प्रकार के जो गांधी के विचार थे, गांधी के दर्शन थे, है ना, उनके आचार व्यवहार थे, तो उन चीज़ों की जो प्रासंगिकता थी ना केवल राष्ट्रीय स्तर पे बल्कि वैश्विक स्तर पे कितनी ज़्यादा उनकी प्रासंगिकता थी, उसको आज भी देखने को मिल सकता है, है ना। चाहे वो पर्यावरणीय समस्याएं हों, है ना, चाहे गरीबी हो या कोई भी हो, चाहे ग्रामीण स्तर पर गिरती हुई पलायनवादी समस्याएं हों, किसी भी प्रकार की जो समस्याएं हैं, तो जो तो किस प्रकार से गांधी जी के उस पर विचारों पे, उनके दर्शन पे ये चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो उसी संदर्भ में इस आर्टिकल पर डिस्कस किया गया है। वहीं अपना नेक्स्ट आर्टिकल होगा जिसमें से बापू की विरासत सहेजने की ज़रूरत के बारे में बात की गई कि जो गांधी जी के विचार आचार थे, तो किस प्रकार से हम उन चीज़ों को एक प्रकार से कह सकते हैं कि भुलाते जा रहे हैं, है ना। तो उनको हमें संरक्षित रखने की ज़रूरत है, क्योंकि जो हमारे भविष्य की जो बहुत से ऐसे मतलब कि भविष्य की जो समस्याएं हैं, चुनौतियां हैं, तो उनके जो समाधान है, तो उनके बापू के जो दर्शन हैं, उनके विचार हैं, उनके विचारों पे ये समाधान मिलते हैं, है ना। तो इसके संदर्भ ये आर्टिकल डिस्कस करता है। तो हम चलते अपने आर्टिकल की तरफ। तो इसमें जो है तो जैसे कि स्वतंत्रता स्वतंत्रता की प्राप्ति के बाद जैसे गांधी दर्शन है, है ना, तो गांधी दर्शन और जो भारत में भारत की उनकी समझ की जो गहराई है, उससे जो उपजी जो विकास की दृष्टि थी, तो उसको नकारा गया, है ना। और उनके जो गांधी जी के जो सैद्धांतिक और व्यवहारिक जीवन मूल्य थे, उनको एक प्रकार से भुला दिया गया। उसके परिणाम जिसको अब देखने को भी मिल रहे हैं, है ना, देखने को इस प्रकार से मिल रहे हैं कि जैसे यदि केवल कृषि और छोटे उद्योगों के विकास के संबंध में भी जो उनकी अवधारणा थी उसको भी यदि अपनाया गया होता, तो जो आज किसान और जो किसान की वर्तमान में दुर्दशा देखने को मिल रही है, उसकी समस्याएं मिल रही हैं, तो उसके बजाय मतलब कि वो काफ़ी ज़्यादा मतलब जीवन उनका काफ़ी सम्मानपूर्ण और गरिमामयपूर्ण होता है ना।
गांधी के आदर्शों पे यदि चला गया होता तो वहीं साथ ही जो है तो शहरों की ओर जो युवाओं की इस प्रकार से दौड़ है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा सीमित होती है ना, क्योंकि गांधी ग्रामीण स्तर पर मतलब काफ़ी ज़्यादा उनको भी ग्रामों ग्रामों को भी आत्मनिर्भर बनाने पर कितना ज़्यादा प्रयासरत थे। जैसे कि कुटीर उद्योगों की बहुत ज़्यादा बढ़ावा देते थे, है ना। वही स्वयं सूत कातना इस तरह की चीज़ें जो हैं तो स्वयं व्यवहार में लाते थे, साथ ही लो, लोगों को भी इस चीज़ इन चीज़ों से प्रेरित करते थे, है ना। तो इस प्रकार से इन चीज़ों पे भी गांधी के दर्शन को देखा जा सकता है। वहीं जो गांधी जी ने अपने विचारों को जो है तो अपने जो पुस्तक उन्नीस सौ नौ में जो उन्होंने हिंद स्वराज में लिखा था तो उसमें भी इन चीज़ों को जब शुरुआती तौर पे जब इस इस बुक को प्रकाशित किया गया था तो उनके विचारों को लोगों ने ज़्यादा महत्ता नहीं दी थी, है ना। उसके प्रकार से लोगों ने नज़रअंदाज किया, है ना, ज़्यादा इंटरेस्ट उस पर नहीं दिखाया गया। लेकिन उनके जो बहुत ही ज़्यादा अनेक जो विचार उसमें निहित थे और जो विश्लेषण मतलब बहुत ही कम लोग जो है तो उसको समझ पाए थे उनको विचार को तत्कालीन समय में। ये ठीक उसी प्रकार से जैसे कि जब आइंस्टीन का सापेक्षता का सिद्धांत दिया गया था तब जो है तो बहुत बड़े बड़े वैज्ञानिक भी उसको नहीं समझ पाए थे और एक प्रकार से बहुत ही गिने चुने लोग ही उसको समझते थे। साथ ही जब इसके सापेक्ष मतलब आइंस्टीन के सापेक्षता के सिद्धांत के बारे में लोग मतलब उसकी महत्ता के बारे में जाने तब इसमें कितना ज़्यादा मतलब वैज्ञानिक विज्ञान के क्षेत्र में कितना ज़्यादा क्रांतिकारी बदलाव देखने को मिले। तो ठीक उसी प्रकार से जो है तो आज हिंद स्वराज और गांधी दर्शन का भी महत्व उसी प्रकार से बढ़ा है और उनके जो हिंद स्वराज के अध्ययन की होड़ सी लग गई है है ना। विश्व में लगातार मतलब कि काफ़ी ज़्यादा मतलब कि इसकी गांधी के दर्शन, उनके विचारों को पढ़ने के और उनको जानने के बारे में लोग कितना ज़्यादा मतलब कि वो हुए हैं, है ना। तो जीवन की मतलब गांधी जो हैं तो उन्होंने हर पक्ष में जो है तो जीवन के मतलब विस्तार किया है। जैसे कि इस पश्चिमी सभ्यता के प्रति आज मतलब युवा मतलब गांधी जी ने बहुत ही तीखे उस पर लिखा था कि और बहुत ज़्यादा आशंकाएँ भी व्यक्त की थी। उनका असली स्वरूप जो है तो अब सामने भी आया आ रहा है है ना, उभर कर आ रहा है। गांधी जी जो है तो उन्होंने जीवन के लगभग हर पक्ष पर भी चिंतन किया था उन्होंने और साथ ही उन्होंने अपने जैसे कि गुजराती अपनी क्षेत्रीय भाषा है है ना, उस पर भी शब्दकोश भी लिखा, साथ ही अखबार निकाले, स्वास्थ्य पर लिखा, भाषा पर लिखा, युवाओं के लिए बहुत ज़्यादा मतलब प्रेरणा के तौर पर उन्होंने काफ़ी चीज़ें लिखी, साथ ही प्राकृतिक चिकित्सा पर भी उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा था, है ना। और वहीं जो है तो हिंद स्वराज लिखने के समय जब वो गांधी जी जो है तो एक हाथ से जब थक जाते थे तो वो तो अपने दूसरे हाथ से भी लिखना शुरू रखते थे, इस प्रकार से निरंतर जारी रखते थे। तो जो व्यक्ति व्यक्ति निर्माण और शिक्षा का ऐसा कोई पक्ष नहीं है जिस पर उन्होंने न लिखा हो, मतलब कि चाहे वो जैसे मातृभाषा हो, सदाचार हो, स्त्री शिक्षा, देशभक्ति है, मतलब कि कई क्षेत्रों पे गांधी ने अपने मतलब कि अपना चिंतन व्यक्त किया था। आज हम शिक्षा में कौशल की अनुपस्थिति पर जो चिंता व्यक्त कर रहे हैं, तो गांधी इस संदर्भ में यदि हम गांधी के जीवन से इसकी प्रेरणा लेना चाहें तो उन्होंने जो है तो गांधी जो है चमड़े की जो चप्पल बना करके वायसराय तक को भेंट कर देते थे, इसमें ज़रा भी वो हिचकिचाते नहीं थे, है ना। तो स्वच्छता के लिए भी आज यदि हम देखते हैं कि जो हम स्वच्छ भारत अभियान है ना की दिशा में अग्रसर हैं, तो उसका जो अनुपालन तो गांधी तब से ही उस चीज़ पे कितना ज़्यादा प्रयास करते थे। स्वच्छता को तो वो पूजा से पूजा समझते थे, है ना। तो ये जो है तो गांधी जी के स्वच्छता के प्रति इतना ज़्यादा मतलब कि फोकस रहना, ये भी चीज़ें जो हैं तो इसकी मतलब कि बहुत ज़्यादा वर्तमान समय में इस चीज़ की भी हम उसी से प्रेरित इसको मान सकते हैं। आज जो है तो शहरों में कूड़ों के ढेर अंबार लगते जा रहे हैं। तो स्वच्छ भारत अभियान में जैसे कि आज ये देखा जाए कि गांधी जी की प्रेरणा से जो स्वच्छ भारत अभियान जो आज भी वो हुआ है, तो हालाँकि लोगों को ये बहुत ज़्यादा ध्यान ध्यान तो आकर्षित करता है, लेकिन जो है तो मानसिक दृष्टिकोण जो है तो उसमें जो परिवर्तन लाने में एक प्रकार से जो है तो इसको ज़्यादा लंबे समय लेने वाली प्रक्रिया इसको माना जा रहा है, है ना। तो गांधी जी के यदि हम व्यक्तित्व से यदि कुछ प्रेरणा के तौर पे देखा जाए कि जो है तो इसमें से देखा जाए कि युवाओं के लिए, तो उन्होंने कहा था कि मेरा जो जीवन है वही मेरा जो है तो संदेश है, है ना। अपने जीवन को ही उन्होंने संदेश बताया था। तो आज जो वैश्वीकरण और निजीकरण की जो चकाचौंध भरी दौड़ में जो विश्व जो है तो पूरी प्रकार से उपभोक्तावादी संस्कृति में जो है तो हम इतना ज़्यादा आमादा हो गए हैं कि जो है तो प्रकृति को भी एक प्रकार से ताक पे रख रहे हैं, है ना। तो उसकी जो भयानक आशंकाएँ हैं, दुष्परिणाम आज देखने को मिल रहे हैं, तो इसको भी लगभग आने वाली जो हर युवा पीढ़ी है वो भी इस चीज़ को महसूस कर रही है। साथ ही जो है तो अब ये प्रश्न भी लगभग स्पष्ट तौर पर ये सामने देखने को मिल रहा है कि पृथ्वी मतलब कि पृथ्वी का जो अस्तित्व है वो भी अब खतरे पे देखने को मिल रहा है, है ना। वहीं जो है तो जिसको कि पहले एक प्रकार से कपोल कल्पना कहा जा रहा था, है ना, वही वैज्ञानिक अनुमान भी अब लगा चुके हैं कि यदि सारा विश्व अमेरिका यूरोप के स्तर का जीवन यापन करने लगे तो क्रमशः पाँच या तीन ऐसे ही अन्य पृथ्वी ग्रहों की आवश्यकता होगी। यानी कि पृथ्वी की इस तरह से दुर्दशा हमने अपनी उपभोक्तावादी संस्कृति के तहत कर दिया है कि आज पृथ्वी जो है तो उसका पूरे पारिस्थितिक अवस्थिति उसकी बिगड़ गई है, है ना। तो वहीं जो 1925 में गांधी जी ने यंग इंडिया में भी लिखा था कि भारत के संदर्भ में उन्होंने लिखा था कि भारत कर्म भूमि है, भोग भूमि नहीं, है ना। यानी कि यहाँ पर से तो प्रकृति के संदर्भ में भारत की जो थी चीज़ें संस्कृति में ही चीज़ें रची बसी थी कि भारत में जो तो प्रकृति को एक प्रकार से ईश्वर के समतुल्य माना जाता है, है ना। तो ये यहाँ पर उपभोक्तावादी संस्कृति नहीं बजाय कि पश्चिमी देशों के, है ना। तो इस चीज़ों के बारे में गांधी जी पहले ही आगाह किया था। आज जो है तो जिसे पूरा विश्व महसूस भी कर रहा है, चाहे वो ग्लोबल वार्मिंग का इशू हो, है ना, चाहे जैसे कि ग्रीन हाउस प्रभाव या विभिन्न प्रकार की समस्या है, समुद्रों को बढ़ता जल स्तर हो, इस तरह की जो वैश्विक समस्याएँ या चुनौतियों का सामना हमें करना पड़ रहा है, तो इस तरह के समस्याओं से तो गांधी ने पहले ही मतलब कि सचेत किया था, है ना। उनके ये दर्शन में ये उनके विचारों में ये चीज़ें स्पष्ट तौर पे दिखती भी हैं ना। वहीं यदि जो यहाँ पास आज तलवारों और हथियारों की विजय की बात करते हैं तो वो तो गांधी जी के दृष्टिकोण में देखा है तो ये तलवारों और हथियारों की जो विजय है ये क्षणिक होती है, बल्कि आध्यात्म और आत्मबल की जो स्वीकृति है वो लंबे समय तक स्थायी और हरदम के लिए होती है, है ना। गांधी जो है तो इसे भारत का वैश्विक उत्तरदायित्व भी मानते थे। वो कहते थे कि अहिंसा के पथ पर चलते हुए मेरा जीवन भारत की सेवा के लिए समर्पित है, है ना। भारत का रास्ता जो है तो वो एक प्रकार से साधारण, सामान्य, सरल और ईश्वर प्रिय आचरण से पनपता है। और यही तो भारत की एक प्रकार से आत्मा भी है ना कि यहाँ पर उपभोक्तावादी संस्कृति नहीं रही है ना। यहाँ पास तो एक प्रकार से ये चीज़ें तो हमारे संस्कृति में या पूरे समाज में इस तरह की चीज़ें व्याप्त हैं ना। और वहीं भारत में इतनी ऊर्जा और इच्छा शक्ति भी होनी चाहिए वह पश्चिम से आ रहे जो भौतिकवाद के तूफान है उसका धैर्यपूर्वक विश्लेषण कर जहाँ आवश्यक हो उसका प्रतिरोध भी कर सके, है ना। न कि सभी चीज़ें आँख अंधा अनुकरण करने की ज़रूरत नहीं, बल्कि उसका एक प्रकार से तार्किक ढंग से विश्लेषण करके उस चीज़ को उसका प्रतिरोध भी कर सके, है ना। और वहीं जो है तो अपरिग्रह जैसी संस्कृति की बात की जाए तो अपरिग्रह जैसी संस्कृति तो भारत में ए, कई वर्षों से, हज़ारों वर्षों से हमारे संस्कृति में ही विद्यमान रही है। तो इस तरह की चीज़ देखा जाए जहाँ आज विश्व में पूरा जो द्वंद्व देखने को मिल रहा है तो वो एक प्रकार से भयानक प्रतिस्पर्धा है, है ना। जो युद्धों की मतलब हथियारों की होड़ देखने को बहुत ज़्यादा मिल रही है, उसमें कितना ज़्यादा व्यय हो रहा है। चाहे इस इस संदर्भ में देखा जा सकता है कि अमेरिका, रूस या चीन, इन पे देखो परमाणु हथियारों या विभिन्न प्रकार कितना ज़्यादा हथियारों की होड़ बढ़ती जा रही है, है ना। और वहीं जो हिंसा और तनाव है तो ये एक प्रकार से अनियंत्रित ये इनका जो बहुत ज़्यादा संग्रह कर रहे हैं तो ये एक प्रकार से बहुत ज़्यादा समस्या भी पैदा कर सकती है। इसका उदाहरण भी देखा जा सकता है कि प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध इसी के परिणाम थे हथियारों की होड़ से, है ना। तो इसे जो है तो सरल संक्षेप में गांधी जी ने मतलब कि सबके सामने स्पष्ट किया था कि प्रकृति में सभी की जो आवश्यकता है वो पूर्ति के लिए संसाधन तो उपलब्ध है, यानी कि जो सभी की आवश्यकता है उसकी पूर्ति के लिए ही प्रकृति में संसाधन उपलब्ध है, ना कि किसी के लालच के लिए, है ना। यानी आपकी लालच की पूर्ति प्रकृति नहीं कर सकती है, सिर्फ आपकी आवश्यकता की पूर्ति कर सकती है प्रकृति, है ना। तो आज इसके हम दुष्परिणाम भी देखते हैं कि किस प्रकार से उपभोक्तावादी संस्कृति के संदर्भ में या अपनी राजसत्ता के स्थापित करने के लिए किस प्रकार से लोगों ने प्रकृति का दुरुपयोग किया है, उसे उसका किस तरह से विध्वंस किया है। इसके उदाहरण देखे जा सकते हैं कि अफ्रीका के जो नए स्वत-, उभरते हुए स्वतंत्र देश हैं उन्होंने मतलब कि सत, अपने सत्ता के लालच में जो है तो पूरे देश का प्राकृतिक धरोहर को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है है ना। चाहे इस संदर्भ में हम उदाहरण ले सकते हैं कि चाहे इराक हो या सीरिया हो या हमारे अफ्रीकी देश में यदि चला जाए तो अफ्रीकी देश में भी कई देश हैं जैसे नाइजीरिया, सूडान, है ना। तो यहाँ पर जो है तो आए दिन ये चीज़ें देखने को मिलती रहती हैं, है ना। तो वहीं जो है तो भारत के संदर्भ में देखी जाए तो भारत में भी इस तरह की प्रकृति का क्षरण देखने को मिल रहा है, चाहे वो अवैध खनन हो या जंगलों की अंधाधुंध कटाई हो, उसके दुष्परिणाम भी भी एक प्रकार से जो है तो भयावह समस्याएँ को भी जन्म देते हैं, चाहे गंगा का प्रदूषण हो, ये भी चीज़ें जो है तो सत्तासीन वर्ग भी इसके लिए मतलब कि ज़िम्मेदार हैं, है ना। वहीं हमारे लालच के इसको परिणाम कहा जा सकता है। वहीं जो इसके बहुत से उदाहरण हैं, जैसे कि कारण स्पष्ट के नेताओं और गांधी का यदि जो दम भरने वालों ने गांधी के जो जाने के बाद जो है उनके सिद्धांतों से पूरी तरह से मुँह मोड़ लिया है। यानी कि राजनीतिक स्तर पर तो गांधी जी के मतलब कि दिखावा के तौर पर तो गांधी जी को रखते हैं, लेकिन उनके जो आचार विचार उनके दर्शन हैं तो उसको आत्मसात करने से मतलब कि उसको आत्मसात करने की बात कोई नहीं कर रहा है, सिर्फ उसको एक तरह से राजनीतिक हित में ही प्रयोग किए जा रहे हैं। तो इस इसी संदर्भ में यहाँ पर जैसे मतलब कि प्रश्न भी उठाया जा उठाया गया राइटर द्वारा कि ये जो एक सौ पचासवां वर्ष है तो क्या उसमें गांधी जी जो है तो गांधी जो चर्चा है वो अपना कुछ प्रभाव डाल सकेगी क्या? क्या आज की राजनेता कुछ छोटे छोटे प्रकरण याद रख करके अपना जीवन संवारना चाहेंगे क्या? इसके संदर्भ में यदि देखा जाए कि यदि जो गांधी जी थे तो वो खुद ही जो है तो वो विभिन्न प्रकार विभिन्न रचनाओं और विभिन्न पुस्तकों से अपने मतलब कि अपना प्रेरणा स्रोत ढूंढता ढूंढते थे। जैसे चाहे इसके लिए जो है तो गीता का अध्ययन हो, है ना, तो गीता का अध्ययन भी गांधी जी के जीवन में बहुत ज़्यादा मतलब कि एक प्रकार से संबल प्रदान करता था। वहीं बचपन में उन्होंने हरिश्चंद्र नाटक भी पढ़ा था, उसका भी प्रभाव उनके व्यक्तित्व में देखने को मिल मतलब काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। वहीं जो है तो जो रस्किन की किताब अनटू दिस लास्ट थी तो उससे गांधी बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। और इसे पढ़ने के बाद तो उन्होंने मतलब कि जो उन्होंने लिख इस बारे में लिखा भी कि मेरा विश्वास है कि जो चीज़ें मेरे अंदर गहराई में छिपी पड़ी थी, रस्किन के ग्रंथ रत्न से मैंने उसका उनका स्पष्ट प्रतिबिंब देखा और इस कारण उसने मुझ पर अपना साम्राज्य जमाया और मुझे जो मुझसे जो उसमें दिए गए जो विचार हैं उन पर मतलब अमल कराया, है ना। जो मनुष्य हम में से सोई हुई उत्तम भावनाओं को जागृत करने की शक्ति रखता है वह कवि है। यानी इस प्रकार से मतलब कि इस पुस्तक के बारे में गांधी के विचार थे, यानी इस पुस्तक से कितना ज़्यादा गांधी प्रभावित थे इस चीज़ को यहाँ पर देखा जा सकता है। और इसके प्रभाव में आकर गांधी जी लिखते हैं कि सर्वोदय के सिद्धांत को वो एक प्रकार से डिफाइन करते हैं कि एक ये जो है तो एक सबकी भलाई में ही हमारी भलाई है, है ना। ये गांधी जी का सर्वोदय के संबंध में उन्होंने स्पष्ट किया था। वहीं जो जैसे दो वकील और नाई है तो इसके संदर्भ में गांधी जी ने बताया कि जो इनके वकील और नाई हैं तो इनके दोनों के जो काम हैं तो उनकी जो कीमत है वो एक ही सी होनी चाहिए, क्योंकि दोनों जो है तो अपने निष्ठापूर्वक और अपने समान ढंग से मतलब काम करते हैं तो उनकी जो कीमत है तो वो भी एक ही सी होनी चाहिए, क्योंकि जो आजीविका का अधिकार है सबको एक समान ही है, है ना। तो इस संदर्भ में भी गांधी जी के दृष्टिकोण देखने को मिलते हैं। तो वहीं ये मतलब कि उस मतलब आर्टिकल में गांधी जी के इस प्रकार से दर्शन को देखा जा सकता है, है ना। तो ये चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे, जो कि अपने बापू की विरासत सहेजने की ज़रूरत के संदर्भ में ये आर्टिकल डिस्कस करता है। जैसे कि हम गांधी जी के व्यक्तित्व की बात करें तो उनका जो बहुआयामी व्यक्तित्व देखने को मिलता है कि जैसे कि वो बहुत ही एक प्रकार से अति साधारण है ना, वहीं संत के दृष्टिकोण से राजनेता हैं तो वहीं एक प्रकार से निराले क्रांतिकारी व्यक्तित्व भी गांधी का मिल देखने को मिलता है, है ना। वहीं जो है तो गांधी जी ने अपने दक्षिण अफ्रीका में या कि लंदन, दक्षिण अफ्रीका और लंदन में इन सब में जो है तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा विदेशी अनुभवों से एक प्रकार से जो है तो उनमें भारतीयता की जो अवधारणा थी उसका परिष्करण हुआ था, है ना। और साथ ही साथ जो है तो भारत के प्रति उनका ज़्यादा प्रीति और ज़्यादा प्रगाढ़ हुई थी इस तरह के अनुभवों से। दक्षिण अफ्रीका में जो भयंकर भेदभाव थे, है ना, उनका जो है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब ये जो विकट अनुभव थे गांधी जी ने काफ़ी ज़्यादा बारीकी से बहुत ही नज़दीक से उनको अनुभव किया था। और यही जो है तो उनके यही अनुभव जो है तो उनके जीवन के टर्निंग पॉइंट भी साबित हुए थे। जो नस्ली भेदभाव थी, पूर्वाग्रह थी, उसके संबंध में जो अंग्रेजी राज के जो अत्याचार थे उनको बहुत ज़्यादा उन्होंने मतलब बारीकी से देखा भी था। वही उनकी जो सामाजिक, इसे जो उनके सामाजिक राजनीतिक परिस्थिति उससे गांधी जी ने बहुत कुछ सीखा था। इससे एक दृढ़ और मन और लोक की चिंता को समर्पित जो है तो नए गांधी मतलब बापू का उदय हुआ था। यानी कि इन विभिन्न अनुभवों के साथ मतलब कि नए व्यक्तित्व के साथ मतलब उनमें मतलब कि नए गांधी के स्वरूप का यहाँ पर से स्पष्ट देखने को मिलता है कि किस प्रकार से उनका व्यक्तित्व अनुभवों के साथ एक प्रकार से आधारभूत अनुभवों के साथ वो होता है, है ना। और इसी कारण जो है तो राष्ट्रपिता भी वो कहलाए, क्योंकि उन्होंने जो दमन का जो विरोध है उन्होंने अहिंसा के हथियार से किया था, है ना। उन्होंने अहिंसा के तरीके से किस प्रकार से पूरे मतलब कि राष्ट्रीय पूरे आंदोलन में अहिंसा को अपना हथियार बनाता, इसी के साथ उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई भी पूरी मतलब कि लड़ी थी। और दक्षिण अफ्रीका से जब भारत वो लौटे थे उसके बाद जो देश के जीवन और समाज को पूरी मतलब कि बारीकी से उन्होंने जाना भी भारत के। वहीं जो चंपारण में जो नील नील किसान आंदोलन भी हुआ था उसकी लड़ाई के बाद तो लगभग जो सार्वजनिक जीवन में एक प्रकार से नया रूप ही ले लिया था, है ना, गांधी जी के उसमें। वहीं जो वो जो है तो स्वयं को स्पष्ट धार्मिक दृष्टिकोण की बात की जाए गांधी जी की तो जो है तो स्वयं को एक स्पष्ट तौर पे हिंदू कहते हैं, लेकिन जो उनकी धर्म दृष्टि है वो सर्वव्यापी थी, है ना। उनके हिसाब से जो है तो धर्म का तत्व तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब में एक प्रकार से व्याप्त थे। उनके अनुसार जो धर्म है वो जीवन का नियम है, है ना। तो गांधी जी की जो ये सोच है वो कई धर्म परंपराओं के मतलब एक प्रकार से सम्मिश्रण से बनी थी। उन्होंने यहाँ तक कि जैसे बाइबिल है उस उसको भी उन्होंने पढ़ा तो इससे भी उन्होंने प्रेरणा ली, जिसमें से जैसे घृणा के विरुद्ध जो ये प्रेम का संदेश था उस उसका भी प्रभाव गांधी के व्यक्तित्व पे काफ़ी ज़्यादा पड़ा था, है ना। बहुत ज़्यादा मतलब कि प्रभावित की थी बाइबिल भी गांधी जी को। वहीं जो है तो शाकाहार, आत्मशुद्धि के लिए उपवास, पारस्परिक सहिष्णुता और सद्भाव, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह आदि जी के जो व्रत हैं तो ये गांधी जी के तो जीवन में एक प्रकार से रचे बसे थे, है ना। गांधी जी तो हिंदू विश्वासों को भी एक प्रकार से कई धर्मों के सार्वभौम विचारों के लिए एक प्रकार से सेतु मानते थे। वो जो है तो हर अच्छे विचार के लिए भी एक प्रकार से तत्पर रहते थे, लेकिन अपने विवेक के शर्त के आधार पर ही इन चीज़ों को मतलब कि वो करते थे, है ना। और यदि बात की जाए कि गांधी जी ने जो तो the kingdom of God is within you और जो टॉलस्टॉय की बुक थी, वहीं जो रस्किन की अनटू द लास्ट और साथ ही गीता, रामचरितमानस, नरसिंह मेहता जैसे भक्त कवियों की रचनाओं से भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि गांधी जी ने आ, मतलब इन चीज़ों का भी, इन पुस्तकों का भी गांधी जी के व्यक्तित्व में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। और साथ ही उन्होंने देखा भी कि साथ जब ब्रिटिश अंग्रेजी सत्ता के समय जिस प्रकार से अंग्रे गाँवों का, है ना, गाँवों को जो है तो एक प्रकार से जो पहले आत्मनिर्भर हुआ करते थे तो अंग्रेजी राज में पूरी तरह से जो विदेशी वस्तु थे उस पर पूरी तरह से डिपेंड हो गए थे, है ना, उनके सेवाओं के मोहताज होते चले गए थे। तो गांधी जी ने ये चीज़, इन चीज़ों को भी अनुभव किया। साथ ही जो शारीरिक श्रम की किस प्रकार से उपेक्षा हो रही है, वही उसके सहारे नया नज़रिया भी बन रहा है। वहीं अंग्रेजी शिक्षा आने के बाद जो शिक्षा की प्रक्रिया है शारीरिक, नैतिक और चारित्रिक पक्ष से दूर हटती गई। ऐसे में गांधी जी ने तो सामाजिक जो है तो सामाजिक, आर्थिक, शैक्षिक और राजनीतिक जो परिस्थितियों का ज़मीनी आकलन किया था ना, एक ज़मीनी स्तर पर उन्होंने इन चीज़ों को महसूस किया था किस प्रकार से विविधताएँ व्याप्त हो रही, किस किस तरह से इन चीज़ों के दुष्परिणाम देखने को मिल रही हैं समाज में, है ना। साथ ही उन्होंने शारीरिक और बौद्धिक दोनों पक्षों के समुचित समन्वय पर ध्यान दिया था। शारीरिक के साथ साथ बौद्धिक पक्ष को भी उन्होंने मतलब काफ़ी ज़्यादा महत्ता दी थी। और अपने विचारों को व्यावहारिक धरातल पर उन्होंने रखने से, यानी कि अपने सत्य का प्रयोग करने की भी मतलब कि उन्होंने एक प्रकार से यहाँ से प्रक्रिया ही चालू कर दी थी, जो कि एक प्रकार से जीवन पर्यंत ही चलता रहा, है ना। सत्याग्रह जो है तो गांधी जी की एक प्रकार से स्वयं की ही खोज थी ना। और जो यदि बात की जाए कि जो साम्राज्यवादी ताकत के विरुद्ध जो उनका अहिंसक युद्ध था, अहिंसक युद्ध लड़ा गया था, तो इसके संबंध में भी जो तो उन्होंने यदि देखा जाए कि ये जो उन इसका विकास के तौर पे देखा जाए उन्नीस सौ तीस में जो नमक सत्याग्रह था वो भी एक प्रकार से मिसाल के तौर पे देखा जा सकता है। वहीं जो गांधी जी का विचार था, यदि साम्राज्यवादी सत्ता के विरुद्ध में जो गांधी जी के विचार की बात की जाए तो उसमें उनका मानना था कि उनके जो विरोध का लक्ष्य है वो अंग्रेज़ों का अपमान न होकर के उनके मन को बदलने और नई समझ पैदा करना था, ठीक है। और सविनय अवज्ञा आंदोलन वह स्थिति है जो कि सामने वाले को एक प्रकार से विचार करने के लिए मजबूर कर देती है, है ना। तो वहीं यदि उनके अहिंसात्मक, अहिंसा के युद्ध, अहिंसा वाले के युद्ध, इन चीज़ों का यदि चरम इस चरमोत्कर्ष देखने की बात करें तो भारत छोड़ो आंदोलन एक प्रकार से उसका चरमोत्कर्ष ही था, है ना। तो गांधी जी है तो मनुष्य को ईश्वर का अवतार या अंश मानते थे, है ना। उन्होंने एक प्रकार से आत्मनियंत्रण का ही व्यक्ति और समाज दोनों के लिए एक प्रकार से विकास के मार्ग के रूप में पहचान पहचानते थे, है ना। एक तो वहीं जो है तो गाँव गरीब सदैव एक प्रकार से उनके केंद्र में ही थे, है ना। वो जो है तो गरीबों को, दलितों को उनके एक प्रकार से हित में ही और हरदम मतलब कि सोचते रहते थे। साथ ही उन्होंने जो तो हरिजनों हरिजन नाम भी दलितों को दिया था ताकि उनके एक प्रकार से समाज में एक गरिमा भी स्थापित की जा सके, जो कि ईश्वर के समतुल्य मतलब कहा गया है ना इनको। तो इस प्रकार से गांधी जी की मतलब कि दलित चेतना भी देखी जा सकती है। वहीं जो मानव जीवन की एकात्मकता में भी उनका बहुत ज़्यादा विश्वास था। वहीं उन्होंने जो स्वराज है, स्वतंत्र स्वदेशी है, सर्वोदय है, उसके माध्यम से उन्होंने एक धर्म केंद्रित समाज की परिकल्पना की थी, है ना। और एक स्वावलंबी भारतीय समाज तथा स्वायत्त लेकिन विकेंद्रीकृत भारत का सपना गांधी जी ने देखा था, है ना, जिसको एक प्रकार से रामराज्य का भी, रामराज्य भी कहा जा सकता है कि गांधी जी ने रामराज्य की भी कल्पना इसी प्रकार से, इसी दृष्टिकोण से की थी कि सभी गाँव हों जो आत्मनिर्भर हों, है ना, स्वयं अपने आप में एक प्रकार से स्वतंत्र हों। तो जो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हमने गांधी जी को उनके यदि बात की जाए कि वर्तमान संदर्भ में गांधी जी के यदि विचार थे तो उनको हम उनने किस प्रकार से हम उन चीज़ों को भुलाते जा रहे हैं। तो आज हम गांधी जी को एक प्रकार से पुतले में कैद कर दिया हमने, जैसे कि उनके विचार थे, उनके विश्वास थे, है ना, उनकी कर्म की जो राह है उसको हम पूरी पूरी तरह से भूलते गए हैं और उनको एक प्रकार से पूजा की वस्तु बना दिया है और उनके जो जीवन से हमें कुछ सीखना था उसको हमने अपने जीवन से अलग कर दिया है, है ना। उनके विचार तो निश्चित तौर पे आज भी हमारे मतलब अचेतन मन में विद्यमान है, वो एक प्रकार से हमारी विरासत के तौर पे हैं। उनके विचारों को, है ना, उनके आदर्शों को, उनके मूल्यों को सहेजने की ज़रूरत है, है ना, क्योंकि उनकी जो विचार थे, उनके जो दर्शन थे, तो उसमें जो है तो हमारी जो वर्तमान और भविष्य की जो चुनौतियाँ हैं तो उनके बहुत सी चुनौतियों का समाधान भी हमें तो गांधी के विचारों पे देखने को मिल रहा है। तो इससे इनको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है कि उनको संरक्षित रखा जाए, है ना, उनके आदर्शों को आज भी मतलब कि एक प्रकार से बच्चों को भी अगली आने वाली पीढ़ियों को एक प्रकार से तक भी पहुंचाने की ज़रूरत है। तो इस आर्टिकल पे इतना ही, चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है जो कि भारत और पाकिस्तान के जो वर्तमान में जो कड़े मतलब कि एक प्रकार से कह सकते हैं कि दोनों के इस प्रकार से संबंध हैं, तो उसे यहाँ उसी पे यहाँ पर राइटर ने जो है तो गांधी के दर्शन के ज़रिए, गांधी के विचार के ज़रिए, जो गांधी जी का जो समन्वयात्मक दृष्टिकोण था तो उसके संदर्भ में इसको जो है तो समन्वयकारी दृष्टिकोण यहाँ पास दिया गया है। जैसे कि इसके संदर्भ में देखा जा सकता है कि जैसे 370 के बाद जो भारत पाकिस्तान के बीच मतलब काफ़ी ज़्यादा तनाव देखने को मिला, तो उसी के संदर्भ में जो है तो अभी जो पाक पीएम इमरान खान थे तो उनका जो गांधी जी का मतलब कि गांधी जी को एक आदर्श के तौर पे उनका हवाला देना है ना, कि इससे तो जो गांधी जी हैं उनकी प्रासंगिकता को यहाँ पर देखा जा सकता है, है ना। जो पाकिस्तान के गठन के बाद शायद ही जो है तो पहली बार किसी शीर्ष नेता ने पाकिस्तान की इस तरह की जो सार्वजनिक तौर पर उन्हें के आदर्श मूल्यों को इस प्रकार से स्वीकारा है, है ना। तो निश्चित तौर पे जो है तो ये आदर्श मूल्य ही थे जो कि हिंदू मुस्लिम सौहार्द और भारत पाक के मध्य जो है तो साह सह संबंध के उसके लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर हो सकते हैं। वहीं यहाँ पर से देखा जाए कि राइटर के संदर्भ में देखा कि उन्होंने मतलब कि यहाँ पर व्यक्त किया कि जैसे <clears throat> पाकिस्तान के सेना सरकार, बुद्धिजीवी वर्ग और मजहबी तंत्र हैं, उनके मतलब कि भारत के स्वाधीनता संग्राम और उसमें महात्मा गांधी की जो केंद्रीय भूमिका थी उसके प्रति उन्होंने जो अपने उनकी पुरानी अवधारणा थी उसमें नए सिरे से उसे तय करने की बात यहाँ पर राइटर ने की है। और साथ ही जो है तो जिन्ना और मुस्लिम लीग द्वारा जो समर्थित टू नेशन थ्योरी थी उसकी उसमें भी जो गंभीर खामियाँ थी उसको भी फिर से देखने की बात यहाँ पर राइटर ने की है, ऐसा क्योंकि इसी आधार पर तो पाकिस्तान बना था टू नेशन थ्योरी के आधार पर। वहीं जो कश्मीर समस्या थी उसके संदर्भ में बात की कि मुस्लिम लोग मुस्लिम लीग की जो ये अतिविकृत मानसिकता का ही ये नतीजा था कि मुस्लिम और हिंदू दो अलग राष्ट्र हैं उसके संदर्भ में। तो यदि पाकिस्तान अपने ख़राब इतिहास को एक प्रकार से ईमानदारी से पुनरावलोकन करे तो निश्चित तौर पर वो गांधी के जो दर्शन हैं और आचार विचार है उसमें बहुत ही ज़्यादा खूबियाँ देखने को पाएगा। वहीं जो है तो यहाँ पर राइटर ने मतलब कि भारतीयों को ईमानदारी से ये देखने की ज़रूरत के बारे में मतलब कि स्पष्ट संकेत किया है कि क्या हम अपने देश के भीतर हिंदू मुस्लिम सौहार्द कायम करने, जाति और लैंगिक भेदभाव मिटाने, एक सम और एक समतावादी तथा सतत सामाजिक आर्थिक विकास का मॉडल विकसित करने से लेकर के विभिन्न गतिविधियों में सत्य और अहिंसा की जो गांधीवादी पथ थे उस पर क्या डटे रहे हैं? क्या हम निश्चित तौर पे गांधीवादी जो मूल्य थे, विचार थे, दर्शन थे, उसको हम पूरी तरह से मतलब कि आत्मसात करने में क्या सफल हुए हैं? क्या उसको हमने आत्मसात किया है? तो इसके संदर्भ में हमें देखने की ज़रूरत है, है ना। तो और यदि यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों देशों के बीच जो शांति का एक प्रकार से रास्ता के तौर पे यहाँ पर गांधी जी के जो मतलब कि प्रेरणास्पद या एक प्रकार से जो उनके विचार थे, एक प्रकार से मार्गदर्शक मार्गदर्शक की भूमिका में भूमिका निभा सकते हैं, है ना। उनका जो व्यक्तित्व था बहुत ही उच्च स्तर का था। उसी के संदर्भ में यहाँ पर से यदि देखा जाए कि पाकिस्तानियों के मन में गांधी जी को लेकर के जो भ्रांतियाँ थी तो उसके संदर्भ में दो भ्रांतियाँ यहाँ पर से यहाँ पर राइटर ने व्यक्त की कि जो पहली थी कि वो उनका मतलब पाकिस्तानियों का ऐसा दृष्टिकोण है कि वो जो है तो गांधी जी को एक हिंदू पार्टी के ऐसा नेता की तरह देखा देखते थे कि जो कि एक प्रकार से हिंदू राज्य स्थापित करना चाहते थे, है ना। इस दृष्टिकोण से गांधी जी को मतलब इस तरह गांधी जी का आकलन करते हैं, तो जो कि पूरी तरह से गलत है, है ना। ये भी उनके उससे देखा भी जा सकता है, धार्मिक से समन्वयकारी दृष्टिकोण से ये वैसे भी स्पष्ट हो जाता है। वहीं जो ये जो गांधी के हिंदुत्व जो है, गांधी के हिंदुत्व की बात की जाए तो वो भी एक प्रकार से सहिष्णु, समावेशी, उदार और दूसरों की आस्थाओं का सम्मान करने वाला था, है ना। और जो है तो साथ ही अंतर्धार्मिक सौहार्द जो है तो उनको एक प्रकार से अपनी राजनीतिक संघर्ष का केंद्रीय एजेंडा वो नहीं बनाते थे, बल्कि एक प्रकार से अंतर्धार्मिक सौहार्द को अपनाते थे गांधी जी, है ना। इस प्रकार के उनके उच्च धार्मिक आदर्श थे। वहीं दूसरी गलत धारणा लोगों में ये भी थी गांधी जी के संदर्भ में कि गांधी जी जो है तो पाकिस्तान के रूप में अलग मुल्क बनने के पक्ष में नहीं थे, यानी टू टू नेशन थ्योरी के आधार पर जो उन्होंने विरोध इसका किया था। लेकिन इसके इसका स्पष्टीकरण की बात की जाए तो यहाँ पर जो है तो भीखू पारेख जी ने अपनी किताब जो है Gandhi political philosophy a critical examination में इस चीज़ को काफ़ी बेहतर तरीके से स्पष्टीकरण इस चीज़ का किया भी है। उन्होंने लिखा है कि गांधी जी ने जो है तो भारत को भौगोलिक नहीं बल्कि मानव सभ्यता के लिहाज से परिभाषित किया है। यानी कि गांधी जी की मतलब कि दृष्टिकोण इतना ज़्यादा व्यापक था कि उन्होंने जो ये बंटवारे की बातें थी तो उन्होंने जो है तो ये भौगोलिक चीज़ों से परे होकर के उन्होंने एक प्रकार से सामाजिक सभ्यता के दृष्टिकोण से उन्होंने इन चीज़ों को देखा था, है ना। तो इसी यानी यही उनकी भौगोलिक अवधारणा थी। तो यदि उनकी जो मानव सभ्यता के लिहाज से जो है तो परिभाषित करने की बात की तो वहीं वह इसकी भौगोलिक सीमाओं के बजाय जो है तो मानव सभ्यता को अखंड रखने को लेकर के ज़्यादा फिक्रमंद थे, है ना। उनके लिए जो है भारतीय सभ्यता विविधता और मत भिन्नता के प्रति न सिर्फ सहिष्णु बल्कि उसका सम्मान करने वाला भी था, है ना। उनका ऐसा विचार था कि सभ्यताओं की विविधताओं का एक प्रकार से समन्वयकारी दृष्टिकोण हो, न कि भौगोलिक सीमाओं से मतलब काफ़ी ज़्यादा उच्च दृष्टिकोण उनका था। यद्यपि वो टू नेशन थ्योरी के विरोधी तो थे, लेकिन ये बात भी जान लेना ज़्यादा ज़रूरी है कि Gandhi ji two state theory के समर्थक थे, टू नेशन के विरोधी लेकिन टू स्टेट के समर्थक थे। यानी पाकिस्तान समानता के आधार पर भारत से परिसंघीय जुड़ाव के साथ एक अलग स्टेट बन सके, इस प्रकार गांधी जी मतलब कि टू स्टेट थ्योरी के तो समर्थक हो गए, तो इस चीज़ का वो पक्षधर थे, है ना। तो इससे जो धार्मिक मत भिन्नता थी तो वो ख़त्म हो सकती थी। तो इसके बारे में यहाँ पास जो है तो उन्नीस सौ चौवालीस में गांधी जी ने जिन्ना को पत्र भी लिखा था कि हिंदू मुस्लिम एकता मेरे जीवन का ध्येय रहा है, लेकिन इसे विदेशी ताकतों को खदेड़े बगैर हासिल नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर जिन्ना ने हालांकि फिर भी अपना काफ़ी रूड स्वभाव में मतलब उन्होंने भी कहा कि जो भारत की समस्या है उसका एक ही समाधान हो सकता है कि भारत जो कि भारत और पाकिस्तान भारत और पाकिस्तान के विभाजन के तौर पे होगा, है ना। तो गांधी जी है तो वो अलग राष्ट्र धारणा से बिल्कुल भी सहमत नहीं थे, है ना। लिहाजा उन्होंने जो है तो निराश होकर के जिन्ना को ये भी यहाँ पर मतलब कि लिखा था कि आप यह तो मानेंगे कि जो लाहौर संकल्प था उसमें तो टू नेशन थ्योरी का कोई जिक्र नहीं था। मुझे इतिहास में ऐसी कोई मिसाल नज़र नहीं आती जहाँ पर कोई धर्मांतर धर्मांतरित निकाय और उसके वंशज अपने पितृ इकाई से जुदा होकर के एक, एक अलग राष्ट्र बनाने का दावा करें, है ना। यदि भारत इस्लाम के प्रादुर्भाव से पहले एक राष्ट्र था तो इसे अब भी वैसा ही रहना चाहिए, भले ही उसके बच्चों के एक बड़े वर्ग की आस्थाएं बदल गई हों। यानी गांधी जी ने देश के लगभग उत्तर पश्चिमी और पूर्वी मुस्लिम बहुल इलाकों में एक प्रकार से स्वनिर्णय के आधार संप्रभु राज्यों के निर्माण की भी बात उन्होंने की थी। यानी कि इस प्रकार से उनका जो तो धार्मिक समन्वयकारी दृष्टिकोण यहाँ पर देखा जा सकता है। साथ ही उन्होंने जिन्ना से ये भी कहा था कि यदि आप इन्हें पाकिस्तान कहना चाहें तो कह सकते हैं, है ना। यानी कि उन्होंने इस प्रकार से जो धार्मिक विभेदता थी उसको भी उन्होंने एक समन्वयकारी दृष्टिकोण के साथ उसको सुलझाने की भी काफ़ी ज़्यादा उन्होंने प्रयास किया था। तो उन्होंने सीमा तक मतलब कि लाहौर संकल्प को भी जो है तो स्वीकार कर लिया था। उन्होंने कहा भी था कि यदि विभाजन होना है तो एक प्रकार से ऐसा होना चाहिए जैसे दो भाइयों के बीच होता है, है ना। तो इस प्रकार से जो शांति और सद्भावना की यदि उम्मीद की बात की जाए तो वो तभी साकार हो सकती है जब दोनों देशों के लोग जो हैं तो सत्ता तंत्र और गांधी जी के मूल सिद्धांत और दृष्टिकोण को एक प्रकार से वास्तविक रूप में स्वीकार करेंगे, है ना। तो इस संदर्भ में देखा जाए तो गांधी जी ने अपनी हत्या से हत्या से पहले भी उन्होंने मतलब कि जब विभाजन हो गया था तो उन्होंने मतलब घोषणा की थी गांधी जी ने कि भारत और पाकिस्तान दोनों मेरे मुल्क हैं, है ना। दोनों पे मतलब कि उन्होंने मतलब वो किया था। तो ये उनकी आत्मीयता यहाँ से स्पष्ट होती है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि पाकिस्तान जाने के लिए पासपोर्ट लेने वाला मैं नहीं हूँ, मुझे पासपोर्ट नहीं लेना है, मैं पाकिस्तान ऐसे ही जाऊँगा क्योंकि वो मेरे ही मुल्क हैं, है ना। इस प्रकार से गांधी जी की मतलब कि मतलब विभाजन के विरोध में मतलब किस प्रकार से वो उनकी समरसता और किस प्रकार से सामाजिक सद्भावना के प्रति एक सूत्र में बांधे रहने की उनकी जो इस प्रकार से विचार है तो गांधी जी को यहाँ पर से मतलब देखने को मिल सकती है, है ना। तो इस प्रकार से मतलब इस आर्टिकल में इतना ही। तो इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।